कहीं भी आप इसे लगा देंगे ये बहुत ही सुंदर लगता है। फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान है इसे बनाना। देखिए इस तरह से हम यहाँ पे ऐसे बीच में लगा देंगे और यहाँ पे बीच में हम मोती लगा देंगे। Hi Friends, इसे बनाने के लिए मैंने पाँच नंबर का क्रोशिया लिया है और टू प्लाई की वूल ली है मैंने। अब देखिए यहाँ पे हमें ऐसे सर्कल बनाना है। देखिए ऐसे बनाएंगे, ऐसे करके देखिए ऐसे इसे पकड़ के ऐसे ये वाला धागा ऐसे इस साइड में कर लेंगे। अब इसमें हम फंदा बनाएंगे। देखिए हमें ऐसे फंदा बनाना है। ये वाला फंदा हमें ऐसे इसके ऊपर रखना है, उतारना नहीं है। फिर से हम एक फंदा बनाएंगे ऐसे। अब ये तीनों फंदा हम एक साथ ऐसे उतार देंगे। एक, दो, तीन चैन। अब इसी तरह से हमें पत्ती बनाते हुए जाना है। देखिए पहले हम ये दोनों फंदा ऐसे देखिए उतार देंगे, ये दोनों फंदा ऐसे रखेंगे। फिर से हम एक फंदा बनाएंगे। अब यहाँ पे देखिए ये तीन फंदा हो गया। अब ये तीनों फंदा हम एक साथ ऐसे उतार देंगे। एक, दो, तीन चैन। फिर से उसी तरह से बनाएंगे, दो फंदा ऐसे रख के। देखिए ये तीन फंदा हो गया। एक, दो, तीन। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे छः पत्ती बना लिया है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब देखिए इसे हम ये वाला धागा पकड़ के ऐसे खींच देंगे। देखिए ये ऐसे बन जाएगा।
देखिए यहाँ पे मैंने ये तीन चैन बना लिया है। अब इसे हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। देखिए इस पत्ती में। अब देखिए ये वाला धागा हमें यहाँ पे इस जाली में लेके आना है, तो ऐसे हम यहाँ पे लेके आएंगे। अब इसमें हम पत्ती बनाएंगे। देखिए एक दो तीन, तीन चैन बना के इसमें हम फंदा बनाएंगे। एक दो तीन। देखिए ऐसे तीन फंदा बना के तीन चैन बनाएंगे। एक दो तीन। अब इसी में हम इसे ऐसे ज्वाइन कर देंगे। देखिए यहाँ पे हम ऐसे फंदे को स्लिप करेंगे। देखिए ये एक पत्ती बन गई है। अब देखिए धागे को हमें यहाँ पे इस जाली में लेके आना है। यहाँ पे ऐसे लेके आएंगे। अब यहाँ पे भी हम इसी तरह से पत्ती बनाएंगे। एक दो तीन चैन। अब इसी में हम तीन फंदा बनाएंगे। एक दो तीन, एक दो तीन चैन, ऐसे। अब धागे को हम इस नेक्स्ट वाली जाली में लेके आएंगे। एक दो तीन चैन बना के इसमें हम उसी तरह से पत्ती बनाएंगे। इस तरह से यहाँ पे ये पत्ती बन जाएगी। देखिए यहाँ पे यहाँ पे छः जाली है, तो तीन पत्ती मैंने यहाँ पे बना लिया है। अब एक दो तीन, तीन पत्ती हम यहाँ पे इसी तरह से बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें छः पत्ती बना लिया है। देखिए इस तरह से ये दिख रहा है। देखिए धागे को हमें यहाँ पे लेके आना है।
ऐसे बनाएंगे। अब देखिए ये वाली जो पत्ती है इसमें हमें देखिए ऐसे फंदा बनाना है। देखिए यहाँ पे हम हुक को ऐसे यहाँ पे इस साइड में लेके आएंगे। देखिए ऐसे। अब हम चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बना के अब इसकी नेक्स्ट वाली पत्ती में देखिए हुक ऐसे करके ऐसे बनाएंगे। देखिए ये पीछे के साइड में ऐसे ही जाली बन जाएगी। एक दो तीन चार पाँच चैन। अब देखिए इसकी इस नेक्स्ट वाली पत्ती में इसमें बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच। अब नेक्स्ट वाली पत्ती में एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। अब देखिए यहाँ पे ऐसे जाली बन गई है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, एक जाली हम यहाँ पे बनाएंगे तो छः जाली यहाँ पे हो जाएगी। तो पांच जाली हो गई है। अब इस जाली में हमें ये वाला धागा ऐसे देखिए ज्वाइन कर देना है ऐसे। अब देखिए धागे को हमें यहाँ पे इसमें लेके आना है। अब यहाँ पे हम इसी तरह से पत्ती बनाएंगे। तो पहले हमें यहाँ पे चैन बनाना है, एक दो तीन चार, चार चैन बना के अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे धागे को लपेटेंगे, एक दो तीन, ये तीन टाइम ऐसे लपेट के हम इसमें फंदा बनाएंगे।
एक, दो, तीन, चार। देखिए ऐसे चार टाइम करेंगे। अब फिर से हम यहाँ पे एक, दो, तीन टाइम लपेट के इसी तरह से फंदा बनाएंगे। एक, देखिए ऐसे दो फंदा उतारेंगे, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, तीन टाइम लपेटेंगे। देखिए दो फंदा उसे उतार देंगे, फिर दो फंदा, फिर दो फंदा, फिर दो फंदा, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार। देखिए यहाँ पे ये चैन वाला फंदा है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पे अभी पाँच फंदा हुआ है। छः, सात, देखिए सात फंदा हो गया। अब यहाँ पे सात फंदा बनाने के बाद चार चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए यहाँ पे इसे हम ऐसे ज्वाइन कर देंगे ऐसे। अब देखिए ये एक पत्ती बन गई है एक जाली में। अब इसी तरह से हमें इस दूसरी जाली में बनाना है। तो पहले हम धागे को यहाँ पे इस साइड में लेके आएंगे ऐसे। अब यहाँ पे हम इसी तरह से पत्ती बनाएंगे। पहले एक, दो, तीन, चार चैन, फिर ऐसे धागा लपेटेंगे, एक, दो, तीन, तीन टाइम करके यहाँ पे ऐसे फंदा बनाएंगे। दो फंदा एक बार, फिर दो फंदा एक बार, फिर दो फंदा ऐसे।
ऐसे ये पत्ती बनेगी। तो जिस तरह से मैंने ये एक पत्ती बनाई है, इसी तरह से हमें यहाँ पे छः पत्ती बनानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें छः पत्ती बनानी है। अब यहाँ पे देखिए लास्ट में हम इसे यहाँ पे देखिए यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। देखिए ऐसे ये फ्लावर बन गया है। अब ये धागा कट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप इस तरह का फ्लावर बना करके अपने किसी भी प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं, स्वेटर में या थाल पोस में या फिर गेट पर्दा में या फिर गेट पर्दा की पट्टी पे आप इसे लगा सकते हैं। मैंने देखिए इसे इस थाल पोस पे लगाने के लिए बनाया है, यहाँ पे ऐसे बीच में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.